जम्मो कश्मिर के उधंपूर जिले से बड़ी खबर आपको बता दे जहां एक भीशन सड़क हाथसा पेश आया है सलमेडी शेतर से उधंपूर की ओर जा रही मिनी बस हाथसे का शिकार हो गई है जिसमें 30 के करीब सवार लोग घायल हो गए हैं जानकारी का अनुसार मिनी बस उधंपूर की ओर आ रही थी कुछ दूरी पर ही चालक के नियंतरन से बाहर होकर सड़क से नीचे खाही में जा गिरी जिसके चलते मिनी बस में सवार 30 लोग घायल हो गए हैं हाथसे की खबर मिलते ही अस्थानिये लोग मौके पर पहुँश कर पुलिस को खबर दी जिसके बाद पुलिस और स्थानिये लोगों के द्वारा रेस्क्य ओपरेशन शुरू किया गया है वहीं घायलों को उपचार के लिए GMC उधंपूर लाया गया है जहां उनका इलाज क्या जा रहा है तो देखिए उधंपूर जिले में भीशन सडखासा पेश आया है जिसमें 25-30 लोग घायल हुए है दरसल ये बस सलमेरी शितर से उधंपूर की ओर जा रही थी और बस हाथसे का शिकार हो गई है वारा पैली सलमेरी का जो लाका है बहाँ बार से ये मैड़ोर आ रही थी उसका एक्सेंट हुआ है तीस से बतीस लोग इंजड है और तीन जो है वो स्वेरली इंजड है और एक की तो लग अबिट होगे तीन प्रिडिकल कंडिशन में तो जो भी जता संबब जो इनको हैल्प दी जा सकते हो दे रहे हैं इसमें बीच से वाइस प्रूंट तो नर्सिंग का लेके हैं और आट से दास आम समारी होगी जो भी वैस्ट पॉसिबल टीटमेन को इनको देंगे और जो भी गौप्रमेंट की तर्फ से इमिजेट जो रिलीव हम दे सकते हैं वो भी डीसी माडम जहां से ओके गई हैं तो जो बेस्ट प्रस्विवर्ट ट्रीट्मेंट उका उनको देंगे और जो ज़सा संबब मदब की जाएगी अगर किसी का ट्रीट्मेंट जाओं संबब नहीं हुआ उसको हम आगे बड़े हस्पिटल में रखेंगे जो है वो थोड ज़िए और जो भी बेस्ट पॉसिबर्टी रोड़ों को भी थोड़ी देखने की जिरूट है और यह बचे जितने भी हैं सब को बेच दिया है होस्पिटल में अब हॉस्पिटल में उनका ट्रीट्मेंट चल रहा है काफी ज़्यादा चोटें लगी है कुछ लोगों को तो यह पाफी ज्यादा गंबीत च्वोटें लगी हुई है तो उनका रेस्क्यू करके बच्वों को पीज दिया है यह यह बैली से आ रही थी यह फर्णा मग्योड के बीच में पड़ता है यह रोड मंदर के पास में है यह यह संसू इस पार है इस पार मग्योड है काफी हुए हैं फिलाल इन घायलों का जो है इस्पताल में इलाज चल रहा है देश-दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवीरा टीवी यूट्यूब फेस्बुक इंस्टाग्राम एक्स और वट्सेप चैनल पर हुए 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 हुए